शादी का सीजन है, शॉपिंग भी करनी है और कोरोना का भी डर है। ऐसे में आपको घबराने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। बिग ब्लिस है आपके साथ। अभी डाउनलोड करें बिग ब्लिस ऐप और सिर्फ 10 मिनट में पाए अपना सारा सामान। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।
नमस्कार। जानेंगे इस कारोबारी सप्ताह कृषि फसलों में क्या रुझान देखने मिलेगा। तो शुरुआत soyabean से करते हैं। soyabean में हमने देखा सात हज़ार के ऊपर के लेवल देखने मिले और वहीं पर क्लोज होते हुए देखा बाज़ार। और इसी के साथ जो 6900 का एक लक्ष्य जो हम काफ़ी समय से चर्चा कर रहे थे वो हासिल होता हुआ दिखा। आने वाले अभी कुछ सेशंस में हमें तेज़ी की जो ये ट्रेंड है ये जारी होते हुए दिखेगी और ऐसा लगता है कि जो नेक्स्ट पोजिशनल टारगेट हमने पिछले हफ्ते चर्चा की थी 7300 का, वो काफ़ी जल्द हासिल हो सकता है। तो soyabean में अभी भी तेज़ी के आसार जारी हैं और इमीडिएट तौर पर साढ़े तीन से चार फ़ीसदी की और तेज़ी आने वाले कुछ सेशंस में यानी दो से तीन हफ्तों में हमें देखने मिलेगी, ऐसा मेरा मानना है। वहीं कैस्टर सीड ने भी सात हज़ार एक सौ का जो एक स्तर था वो हासिल किया है। यहाँ पर भी हमने पिछले कुछ हफ्तों में तेज़ी की चर्चा की थी, तो इसमें तेज़ी आनी शुरू हो चुकी है। छः हज़ार आठ सौ पचास का जो लेवल था वो पिछले हफ्ते का क्लोजिंग था और वही एक इमीडिएट टारगेट था जो हासिल हो चुका है। और उसी के साथ उसी स्तर पे अभी एक सपोर्ट आता हुआ दिखेगा। डिमांड अभी भी स्ट्रांग है इन स्तरों पे और ऐसा लगता है यहाँ पर भी हमें 7300 से 7400 के स्तर देखने मिल सकते हैं। तो दोनों ही काउंटर्स में हमें लगभग सिमिलर टारगेट आने वाले कुछ दिनों में देखने मिलेंगे, ऐसा मेरा मानना है। वहीं अगर मसाला कॉम्प्लेक्स की बात करें तो ज़बरदस्त तेज़ी हमने जीरे में आते हुए देखी और 22,000 से 22,200 का जो लक्ष्य हमने पिछले हफ्ते डिस्कस किया था वो आता हुआ दिखा, तो एक बड़ा टारगेट हासिल हुआ है। अब ये पॉसिबल है कि शॉर्ट टर्म में हमें एक कंसोलिडेशन जिसे कहते हैं यानी एक दायरे का कारोबार वो देखने मिलेगा और ये हो सकता है कि हम ये जो दायरा है वो लगभग बीस हज़ार आठ सौ से बाईस हज़ार पाँच सौ का देख पाएँ। लेकिन पोजिशनली जो ट्रेंड जिसे हम कहते हैं या रुझान है वो ऊपर की तरफ ही रहने की उम्मीद है और आने वाले एक से डेढ़ महीने में मेरा मानना है कि हम साढ़े चौबीस से पच्चीस हज़ार रुपये तक के स्तर भी देख पाएंगे जीरे में। वहीं पर हमने हल्दी में भी तेज़ी के साथ कारोबार होते हुए देखा है और 9,800 से बढ़कर लगभग 10,200 के करीब की क्लोजिंग देखी गई है एन सी डी एक्स पर और ऐसा लगता है कि ये तेज़ी जारी रहने की अच्छी उम्मीद है और पॉसिबल है कि एक नया ट्रेंड जो है वो उभर रहा है। तो आने वाले दिनों में हल्दी में भी तेज़ी की अच्छी उम्मीद दिखाई दे रही है और 10,600 का एक इमीडिएट लक्ष्य जो है लेके चला जा सकता है।
वहीं पर धनिया में हमने 11,000 के ऊपर के स्तर देखे हैं। आ, कुछ समय तक ऐसा लगता है एक दायरे का कारोबार रहेगा जहां पर 10,600 से लेकर 11,300 के ट्रेडिंग होगी। इस दायरे के निचले स्तरों के करीब अगर प्राइजेस मिले तो वहां पर दोबारा बाइंग की अपॉर्चुनिटी बनेगी। पोजिशनल टारगेट अगर यहाँ लिया जाए तो लगभग 12,000 का टारगेट अगले दो से तीन हफ्तों में दिखेगा, ऐसा मेरा मानना है। वहीं पर ग्वार कॉम्प्लेक्स में जैसा हमने पहले डिस्कस किया था कि एक रेंज बाउंड मूवमेंट या दायरा रहेगा, वही हम देख रहे हैं कि निचले स्तरों पे बाइंग दिखाई दे रही है, लेकिन ऊपरी स्तरों पे वंस अगेन सेलिंग भी आ रही है। तो यही जो एक रेंज है ये आते हुए दिखेगी। ग्वार सीड में अगर देखा जाए तो 6100 के ज़्यादा नीचे जाता हुआ नहीं दिखता है बाज़ार, लेकिन अपसाइड में भी 6600 से बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं जाएगा। तो इन स्तरों के बीच ही एक रेंज बाउंड ट्रेडिंग होगी और फिर आ, उसके बाद ऊपर में हम अगर लंबी अवधि की चर्चा करें तो लगभग 7000 तक के लेवल हमें आने वाले डेढ़ से दो महीनों में देखने मिलेंगे, ऐसा मेरा मानना है। वहीं पर ग्वार गम में भी आ, जो रेंज रहेगी छोटी अवधि में वो 11300 से लेकर 12200 की होगी। आ, लेकिन अगर हम लंबी अवधि की चर्चा करें तो लगभग 13000 से 13500 तक के स्तर हमें दो से तीन हफ्तों में देखने मिल सकते हैं। तो ये था एक जायज़ा कि जो मेजर एग्री कमोडिटीज़ है वहाँ पर क्या रुझान देखने मिलेगा। धन्यवाद।
कोरोना के इस दौर में आपको नहीं जाना बाहर, बिग ब्लिस पहुंचाएगा सारा सामान आपके घर 10 मिनट के अंदर। तुरंत डाउनलोड करें बिग ब्लिस ऐप, खुशियों की अपनी दुकान।